सब्सक्राइब करो मिर्स चैनल को और इस गंटी को दबा दो जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि C.A.A. और N.R.C. बिल के ब्रोध में कई बॉलिवोड सूपर रिस्टार उतरे लेकिन सल्मान सारुक आमिर इनका किसी का इस बिल पर कोई जबाब नहीं आया लेकिन सल्मान खान ने अपने बर्तरे पर C.A.A. और N.R.C. बिल के बादे में क्या कुछ कहा वो मैं आज आपको बताता हूँ जैसा कि आप जानते हैं कि सल्मान खान के फिल्म दबंग थरी भारत में रिलीज हुई लेकिन उसे 10 दिन हो गए और भारत में कुल 142 करोड रिपे ही उसने 10 दिन में कमाए है और बर्ड वाइड अगर हम बात करें तो उसने 212 करोड रिपे कमाए है 500 स्क्रीन पर ये फिल्म रिलीज हुई जो सल्मान खान को देखते हुए बहुत ही कम कमाई है इसका सल्मान खान ने अपने बर्तरे पर खुला सकिया और उन्होंने कहा जितनी मुझे उम्मीद थी उस पर फिल्म खरी नहीं उत्री क्योंकि NRC और CAA बिल के ब्रोद के कारण दिल्ली और उत्तर पिर्देश में फिल्म को काफी नुकसान हुआ बहुत कम ही लोग इस फिल्म को देखने गए जिसका सीधा परवाब सल्मान की फिल्म पर पढ़ा क्योंकि NRC और CAA बिल के ब्रोद में दिल्ली उत्तर प्रदेश में किस तरह से बावाल मचा था तो इसलिए लोग दिल्ली और उत्तर प्रदेश में सल्मान की फिल्म दबंग थिरी को देखनी नहीं गए जिससे सल्मान का काफी नुकसान हुआ और सल्मान खान और जो बड़े बड़े सूपरिस्टार हैं वो लगा रहे थे जैसे सल्मान की फिल्में चलती है साड़े तीजन सो करोड चार सो करोड कमाती है लेकिन इस फिल्म ने अभी तक दस दिनों में कुल दो सो बारे करोड लिपे ही वर्ड वाइट कमाए हैं और भारत में कुल 142 करोड लिपे ही कमाए हैं जो सल्मान खान की और फिल्में देखकर बहुत ही कम है और सल्मान खान ने इसका रीजन अपने बर्देपाटी पर कहा कि CAA और NRC बिल्के जो ब्रोध हो रहा है प्रदर्सन हो रहा है उसके कारण फिल्म अच्छी नहीं चली जितनी मुझे उम्मिद थी उस पर खरी नहीं उतरी और ये वास्तिविक बात है सल्मान ने इस बात को कहा भी मीडिया से और आपने देखा भी किस तरह से इस बिल्का ब्रोध हुआ और काफी धारे 144 भी लाग हुई कहीं चेतरों में उत्तर प्रदेश हो दिल्ली हो केरल हो और बहुत हिंसा भी हुई तो इसी कारण सल्मान की को काफी नुकसान हुआ जिसका खुलासा सल्मान खान ने अपने बर्देश पार्टी पर करा कहा कि मेरी फिल्म जो मुझे उम्मीद थी उस पर खरी नहीं उत्री जैसा कि आप जानते हैं कि बॉलिवुट के बड़े बड़े सूपर स्टारों ने इस पर कोई भी जवाब न बयान दिया था और उन्होंने CAA और NRT विल का वरूद किया था तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो और सेर करो कॉमेंट करके बताओ